वहीं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योग्या दितिनाथ ने कहा कि आप इन पारिवारिक पार्टियों से क्याम मिद करते हैं। ये केवल अपने परिवारों तक ही सीमित हैं चाहे कॉंग्रेस हो, नैशनल कॉंफरेंस हो या समाजवादी पार्टी। इनका कोई राश्टी एजेंडा नहीं है, बलकि इनका परिवार ही इनका अजेंडा है। एक तरव अगडबंधन राश्टी नायकों का अपमान करता है और दूसरी तरफ माफिया और आतंकवादी तत्वों को बढ़हावा देता है। अभी कुछ दिन पहले जब एक कख्यात माफिया की मौत हुई तो समाजवादी पार्टी के राश्टी आध्याग शोफ व्यक्त करने गए। लेकिन जब राम जन्म भूमिया अंदोलन चल रहा था तब राम भक्तों के साथ उनका विवहार कैसा था। इन परिवारवादी दलों से आप क्या उम्मीद करते हैं। यह क्यों अपने परिवार के लिए तक अपने परिवार के लिए सीमित हैं। और स्वाभाई कुरूप से मैंने पहले भी कहा कॉंग्रेस हो समाजवादी पार्टी हो या नेशनल कॉंफेंस। इनका कोई नेशनल एजन्डा नहीं है। इनका एजन्डा इनका स्वेम का परिवार है। और स्वार्थ पर आधारित इनकी परिवार का एजन्डा एक तरफ राष्ट नायकों का अपमान करता है। तो दूसरी तरफ माफिया और आतंग की तुत्तों को ये लोग प्रस्रे देते हैं, प्रोथसाहित करते हैं, उनका महिमा मंदन करते हैं। आतंग बादियों को उन आतंग बादियों का जिन लोगों ने अयोध्या में राम जनम भूई पर